Welcome to the channel RB fantasy seven. तो आज का इस वीडियो का हमारा टॉपिक है बास्केटबॉल का अंडर ट्वेंटी का जो यूरोप चैलेंजर्स मैचेस चल रहे उनकी लाइनअप यहाँ पर कैसे चेक करें। जितने भी यूरोप के मैचेस हो, हो रहे अंडर नाइन्टी हो या फिर अंडर ट्वेंटी हो, चाहे वो मेंस हो या फिर वुमेंस हो, सभी की लाइनअप आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इस वीडियो में आपको उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएंगी। बस आपको देखना क्या है, वीडियो लास्ट तक देखना है। और, और भी हमारे ऐसे वीडियो और टीम के लिए आप हमारे Telegram चैनल से ज्वाइन हो सकते हो। Telegram चैनल की लिंक आपको मिल जाएंगे यहाँ पर कमेंट बॉक्स में। अगर यहाँ पर जो लिंक है वर्क नहीं करती तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, आपको हमारा Telegram चैनल यहाँ से मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि यहाँ पर यूरोप अंडर ट्वेंटी के जो यहाँ पर चैलेंजर्स मैचेस चल रहे बास्केटबॉल के, उसके लाइनअप कैसे चेक करते हैं। सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा क्रोम ब्राउज़र, क्रोम ब्राउज़र पर। क्रोम ब्राउज़र, ब्राउज़र पर जाते ही आपको यहाँ पर सर्च करना है फीबा डॉट बास्केटबॉल और उसी के साथ साथ आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें यहाँ पर सर्च करनी है, फीबा डॉट बास्केटबॉल, उसी के साथ साथ यूरोप डॉट चैलेंजर्स, ये आपको यहाँ पर सर्च करना है। बाकी यहाँ पर ये लिंक मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो ये लिंक आपको मिल जाएंगे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में। जैसे यहाँ पर साइट ओपन होती है आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ पर डेस्कटॉप मोड यहाँ पर ऑन कर लेना है। बाकी आपको यहाँ से ईजी हो जाएगा कि यहाँ पर इजीली आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएंगी डेस्कटॉप मोड ऑन करने की वजह से, क्योंकि यहाँ पर एक्स्ट्रा मैटर आपको यहाँ पर शो होता है डेस्कटॉप पर। बाकी जो रिसेंटली मैचेस है उनके रिकॉर्ड आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। जो लास्ट के मैचेस है इनका बॉक्स स्कोर आपको यहाँ पर चेक कर सकते हो। और जो यहाँ पर नेक्स्ट मैच होने वाला है उस मैच को आप यहाँ पर लाइव देख सकते हो यूट्यूब पर। यूट्यूब चैनल की लिंक भी आपको यहाँ से मिल जाएंगी। और जो यहाँ पर नेक्स्ट मैच होने वाला है जर्मनी वर्सेस पोलैंड, इसके लाइनअप कैसे चेक करते हैं वो भी मैं आपको यहाँ से इस वीडियो में यहाँ पर दिखा दूँगा। बाकी यहाँ पर फर्स्टली आपको यहाँ पर <clears throat> open करना है जो लास्ट मैचेस के रिजल्ट है, इसे आप यहाँ पर देख सकते हो। ये रिसेंटली मैचेस के रिजल्ट है और इसका यहाँ पर बॉक्स स्कोर है, तो आपको यहाँ से बॉक्स स्कोर मिल जाएगा। और जो स्टार्टर है तो यहाँ पर ये ध्यान रखना, जो स्टार्टर है उनकी जगह पर आपको यहाँ पर स्टार्टिंग में ऐसा स्टार देखने को मिलता है। ये स्टार आपको देखने को जब मिलेगा जब यहाँ पर ये स्टार्ट करेंगे, तो ये आपको ध्यान में रखना है। जब भी यहाँ पर लाइनअप आउट हो जाती है तो यहाँ पर स्टार्टर के जगह पर यहाँ पर स्टार लिख के आता है और जो फाइव स्टार्टर है उनको सभी की जगह पर आपको यहाँ पर स्टार लिख के आता होगा। बाकी ये ध्यान में रखना है जो स्टार्टर है उनके स्टार्टिंग के नाम पे ही आपको यहाँ पर स्टार देखने को मिलेगा। बाकी जो आज का मैच होने वाला है उसके लाइनअप आपको कैसे चेक करने है या फिर जो नेक्स्ट मैचेस होने वाले हैं उसके लाइनअप आपको कैसे चेक कर सकते हैं, ये भी मैं आपको यहाँ पर दिखा दूंगा। जो नेक्स्ट मैच होने वाला है जर्मनी वर्सेस पोलैंड, उसे आप सिंपली ऐसे टॉप कर दिया, टैप कर दीजिए। टैप करते ही आपका यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। बाकी आपको ये यहाँ पर ये शोर करना है, आपका यहाँ पर डेस्कटॉप मोड यहाँ पर ऑन होना चाहिए। बाकी उसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ पर टैप करना है बॉक्स स्कोर पर। जैसे यहाँ पर आप बॉक्स स्कोर पर टैप करोगे तो अभी तक ये गेम फिलहाल यहाँ पर स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसे यहाँ पर ये गेम स्टार्ट होगा तो मैंने आपको यहाँ पर पहले जो यहाँ पर बताया था कि कैसे यहाँ पर शो होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर ये लाइनअप यहाँ पर शो होने लगी, सारे स्क्वाड यहाँ पर आ जाएंगे और जो प्लेयर यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं उनके यहाँ पर स्टार्टिंग के नाम पर स्टार आ जाएगा, जैसा मैंने आपको यहाँ पर बताया था पिछले यहाँ पर जो यहाँ पर आ, मतलब जो पिछला यहाँ पर मैंने आपको यहाँ पर स्टार्स बताया था उसके अकॉर्डिंग जैसे आप यहाँ पर बॉक्स स्कोर पर टैप करोगे मैच स्टार्ट होने के पहले आपको यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो स्टार्ट कर रहे हैं उनके स्टार्टिंग के नाम पर यहाँ पर आपको स्टार दिखाई देगा। लेकिन दिक्कत ये है कि यहाँ पर लाइनअप बहुत लेट आती है तो उसके लिए आपको करना क्या है, जो फाइव मिनट एक्स्ट्रा वाले एप्लीकेशन है आप उन पर यहाँ पर खेल सकते हैं। फाइव मिनट आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिलेंगे, प्लस आपको यहाँ पर इजी टू एडिट हो जाएगा, लाइनअप आपके पास यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी, सारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर को आप यहाँ से पिक कर सकते हो। ये जो टॉप के एप्लीकेशन है इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी, आपको फिर से एक बार डिस्क्रिप्शन में जाना है। VISION11 और इलेवन, 11CHALLENGERS दोनों एप्लीकेशन पर खेल सकते हो। DREAM11 से ज़्यादा फाइव मिनट आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं। अगर लाइनअप लेट आए तो आपको यहाँ पर फाइव मिनट एक्स्ट्रा मिलते हैं और प्रोबेबली सभी मैचेस में यहाँ पर लाइनअप जो है तो यहाँ पर डिले आ रही। जब यहाँ पर DREAM11 पर मैच स्टार्ट होती है एग्जैक्टली उसी टाइम पर यहाँ पर लाइनअप आ रही। बाकी यहाँ से आप लाइनअप चेक कर सकते हो, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। लाइनअप कैसे चेक करना है ये भी मैंने आपको बता दिया और आपको खेलना का है वो भी मैंने आपको यहाँ से बता दिया है। बाकी अगर आपको यहाँ पर आपका टाइम सेव करना है तो कुछ इस प्रकार का आप यहाँ पर सेव कर सकते हो। जैसे यहाँ पर लाइनअप आउट हो जाती है आप यहाँ पर जर्सी नंबर लिख कर ले सकते हो। उसी के साथ साथ यहाँ पर प्लेयर का नाम, क्रेडिट और जो DREAM11 है उस पर यहाँ पर किस सेक्शन से खेल रहा है ये कॉम्बिनेशन आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। जैसे यहाँ पर स्टार्टर अनाउंस हो जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर नंबर का जो यहाँ पर प्लेयर स्टार्ट कर रहा है उसकी जगह पर स्टार है। तो यहाँ पर यहाँ पर फोर नंबर के प्लेयर के सामने आप यहाँ पर जितना जहाँ पर आपने नोट किया है वहाँ पर आप यहाँ पर टिक कर सकते हो और वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि ये प्लेयर यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हो और बाकी यहाँ पर सभी प्लेयर पर एक बार टिक कर लेंगे तो फिर आपको यहाँ पर ईजी टू मेक टीम यहाँ पर हो जाएंगे। प्लस आपको यहाँ पर क्रेडिट लिख लेना किस सेक्शन से यहाँ पर खेल रहे DREAM11 पर, ये भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। इससे क्या होगा, आपको जो टीम एडिट करने में जो फाइव या फिर फोर मिनट लगते हैं उससे कम टाइम आपको यहाँ पर मिलेगा, एक या फिर दो मिनट में ही आपके यहाँ पर टीम एडिट हो पाएंगी। इतना आपको यहाँ से ईजी होने वाला है। बाकी ये आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो टाइम सेव करने के लिए, क्योंकि लाइनअप यहाँ पर बहुत लेट आती। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। उसी के साथ साथ आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पर जो अंडर ट्वेंटी की जो यूरोप के मैच चल रहे उसकी लाइनअप कैसे चेक करते हैं। अगर आपको यहाँ पर ये पता चल गया तो प्लीज़ यार लाइक कर देना। जिस टॉपिक पर मैंने वीडियो बताया I hope मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर बता दी। प्लस यहाँ पर टाइम कैसे सेव करना है ये भी मैंने आपको यहाँ पर इस वीडियो में बता दिया है। तो मिलते हैं यहाँ पर हमारे Telegram चैनल पर। Telegram चैनल की लिंक आपको मिल जाएंगी कमेंट बॉक्स में। Telegram चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, उसी के साथ साथ हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।